Welcome friends, हम लोग इस वीडियो में समझेंगे कि stan tax stan tax किसे लिया जाता था और वीर Nangeli कौन थी, इनके बारे में हम लोग जानेंगे। सबसे पहले आप जानिए Travancore, ये Travancore आपके हैं, ठीक है। Travancore ये आज़ादी की पहले की घटना है, ये Travancore है और वर्तमान में Travancore को हम लोग केरल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? केरल बोलते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये मद्रास प्रेसिडेंसी है। मद्रास प्रेसिडेंसी पर जो है अंग्रेजों का अधिकार था। जो Travancore है, Travancore की स्थापना कब होती है? तो Travancore की स्थापना सत्रह सौ उनतीस में होती है, ठीक है। कब होती है? सत्रह सौ उनतीस ईस्वी में Travancore की स्थापना होती है। और किसके द्वारा इसकी स्थापना की जाती है? तो मार्तंड वर्मा के द्वारा इसकी स्थापना की जाती है। जो मार्तंड वर्मा है, इनका शासनकाल सत्रह सौ उनतीस से सत्रह सौ अंठावन के बीच में रहता है, ठीक है। जब मार्तंड वर्मा शासन में थे तो इन्होंने एक कानून बनाया। उस कानून में यह भी लिखा गया कि अगर कोई निम्न कुल के पुरुष है या महिला, ठीक है, अगर कोई पुरुष है तो जो पुरुष अगर अपना सर ढकता है तो उसे टैक्स देना होगा। अगर कोई पुरुष अपना सर ढकता है तो उसे टैक्स देना होगा। सर जैसे अगर कोई गमछी से भी ढक रहा है, अगर कोई रुमाल से भी ढक रहा है तो उसे टैक्स देना पड़ जाएगा। साथ में जो महिलाएं हैं, जो निम्न जाति की महिलाएं हैं, उन पर टैक्स लगाया गया कि अगर वो महिला अपना स्तन ढकती हैं, अगर महिला अपना स्तन ढकती है, अपना ब्रेस्ट ढकती हैं, तो उनसे भी टैक्स लिया जाएगा। ये सबसे खराब था, ठीक है, ये सबसे खराब था। अगर कोई महिला अपना स्तन ढकती है तो उनसे टैक्स लिया जाएगा। इसी क्रम में आगे जो है एजाबा और नादर निम्न जाति के समुदाय ने इस टैक्स का विरोध किया, ठीक है, इस टैक्स जो टैक्स था इसका विरोध किया। जो एजावा समुदाय है उसी की एक महिला थी नांगेली। क्या उन महिला थी? नांगेली। ये नाम याद रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जो नांगेली महिला थी, जो सरकार का कानून था कि जो भी महिला अपना स्तन ढकेगी उसे टैक्स देना होगा, तो जो नांगेली महिला थी उन, इन्होंने बोला कि ये मेरा शरीर है तो मेरा अधिकार है, इस पर किसी और का अधिकार नहीं है कि हम कैसे अपना जीवन जिए। तो जो नांगेली महिला थी, जिनका नाम नांगेली था, इन्होंने अपना स्तन ढकना शुरू कर दिया। तो जिसके कारण क्या हुआ कि जो उस जाति के लोग थे वो आपके एक तरीके से नाखुश हो गए हैं। साथ में समाज में ये बात फैल गई कि जो नांगेली महिला है अपना स्तन ढक रही है, मतलब जो कानून है उसका उल्लंघन कर रही है। ये बात आपके राजा के पास पहुंचती है। किसके पास पहुंचती है? राजा के पास में। तो राजा जो है अपना कर अधिकारी, जो टैक्स अधिकारी है, वो नांगेली के घर भेजता है। कहाँ भेजता है? नांगेली के घर भेजता है। और वो अधिकारी जो है नांगेली से जाके स्तन ढकने के जुर्म में जो है टैक्स मांगते हैं। तो जिससे जो नांगेली महिला है ये झुल्ला जाती हैं, झुल्ला के बोलती हैं कि ये मेरा शरीर है, आप कैसे हमसे टैक्स ले सकते हैं। फिर भी जो अधिकारी होते हैं वो नहीं मानते हैं। तो इसी क्रम में जो नांगेली महिला है वो अपने घर के अंदर जाती हैं। तो जो कर अधिकारी है इन्हें लगता है कि जो नांगेली है वो टैक्स लाने जा रही है, लेकिन जब उधर से वापस लौटती है तो महिला जो है अपना जो स्तन है वो काट के एक केले के पत्ते में लपेट के जो है कर अधिकारी को देती है। तो जब कर अधिकारी इस चीज को देखता है तो वो भौचक रह जाता है, और जब भौचक रह जाता है और वो जो वहां से चले जाते हैं और राजा के जाके ये बात बताते हैं। उसी क्रम में क्या होता है कि जो नांगेली जो जिस समुदाय की महिला थी, एजावा समुदाय की, उस समुदाय में इसका विरोध होना शुरू हो जाता है। और उसी क्रम में जो नांगेली महिला है इनका बहुत ज्यादा खून बह जाने के कारण इनकी मृत्यु हो जाती है। और जो एजावा समुदाय है लगातार एक तरीके के जो वहाँ की उच्च जाति के लोग हैं, जो शासक हैं, जो राजा हैं, उनका विरोध करने लगते हैं। उस विरोध के देखते हुए जो वहाँ की राजा है, राजा ने जो स्तन टैक्स है उसे वापस ले लिया। ठीक है, जो एजावा समुदाय है उस पर से अठारह सौ तीन ईस्वी में जो स्तन टैक्स है वापस ले लिया। ठीक है, उसके बाद बचती है जो नादर समुदाय। कौन है? नादर समुदाय। इस समुदाय की दो महिला जो है अठारह सौ उनसठ में अठारह सौ उनसठ में जो है अपना स्तन ढकने की बात करती हैं, मतलब अपना स्तन ढक लेती हैं और टैक्स नहीं देती हैं। तो जिससे जो Travancore के अधिकारी हैं वो खफा हो जाते हैं और उन दोनों महिला को जो है पेड़ से लटका देते हैं, मतलब कि उन्हें एक तरीके से पेड़ से लटका के फांसी दे देते हैं। जिसके कारण क्या होता है कि उन दोनों महिलाओं की मौत हो जाती है। उसके कारण जो नादर जाति के लोग हैं वो उग्र हो जाते हैं और वहाँ की जो उच्च जाति के लोग हैं, शासक हैं, उनके खिलाफ विद्रोह करने लगते हैं। ठीक है, उसके खिलाफ विद्रोह करने लगते हैं, उनके घर में आग लगाने लगते हैं, जिससे वहाँ की जो राजा है अठारह सौ उनसठ में भी जो है अठारह सौ उनसठ में जो नादर समुदाय है उससे भी जो है स्तन टैक्स वापस लेना पड़ता है कि आप जो है अपना स्तन ढक सकते हैं। साथ में जो नादर समुदाय है इससे परेशान पहले ही हो चुका था और उन्होंने जो है ईसाई धर्म अपनाना शुरू कर दिया, क्योंकि उन्हें लगता था कि कि हम निम्न जाति के हैं, इसीलिए जो है हम पर स्तन टैक्स लगाया जाता है। अगर हम ईसाई धर्म अपना लेंगे तो जो है इससे हम पर जो ईसाई धर्म अगर हम अपना लेंगे तो हमसे टैक्स नहीं लिया जाएगा। ठीक है, ये दोनों चीज आप समझ गए होंगे। उसके बाद यहाँ पर जो आपके ये देख लीजिए सत्रह सौ उनतीस में जो है Travancore की स्थापना होती है और अठारह सौ तीन ईस्वी में जो अठारह सौ तीन ईस्वी में एझाबा समुदाय से जो स्तन टैक्स से समाप्त कर दिया जाता है और अठारह सौ उनसठ में नादर समुदाय से स्तन टैक्स समाप्त कर दिया जाता है और उन्नीस सौ चौबीस में जो है स्तन टैक्स पूर्णतः समाप्त कर दिया पूर्णतः समाप्त कर दिया जाता है पूरे Travancore से। साथ में ये भी याद रखिएगा कि जो नायर जाति है, जो नायर जाति है, अगर मंदिर में इनकी महिलाएं प्रवेश करती थी तो उनको स्तन ढकना नहीं होता था। क्या होता था? उनको स्तन ढकना नहीं होता था। साथ में इस बात को भी आपको ध्यान रखना है कि जो नांगेली हैं या नांगेली जो महिला हैं, इनका आज वर्तमान में केरल राज्य में पूजा की जाती है। क्या की जाती है? केरल राज्य में इनकी पूजा की जाती है। ठीक है, आप लोग अपना जो राय है कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा कि ये हमारे समाज पर किस प्रकार से धब्बा था। ठीक है, लेकिन बाद में उन्नीस सौ चौबीस में समाप्त हो गया, लेकिन एक तरीके से हमारे समाज पर करीब दो सौ सालों तक ये धब्बा रहा है। ठीक है, आप लोग कमेंट बॉक्स में इनके बारे में जरूर लिखिएगा। Thank you.